गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। आज है दिन मंगलवार और आज है सोलह तारीख और अभी मॉर्निंग के बज रहे हैं सात और आप देख सकते हैं कि सात बजे का मौसम भी कैसा है। मॉर्निंग का लाइटें जल रही हैं और अभी अंधेरा है और कोहरा बहुत ज़्यादा गिरा हुआ है। और ये देखिए ओस की बूंदें जो आपको मेरे बालकनी की रोड पे दिख रही होंगी और बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है। हाथ पैर बिल्कुल ठंडे हो जाते हैं बर्फ़ की तरह। और मॉर्निंग का काम करने में सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है क्योंकि सुबह सुबह उठना और सीधे पानी का काम करने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। ये देखिए, ये मेरी दरी फैली हुई है और चारों तरफ का मौसम कैसा है, पास का है इसलिए कोहरा कम दिख रहा है। और देखिए लाइट नहीं जल रही फिर भी कितना अंधेरा है। और मैं भी अंदर आ गई हूँ। सामान सब फैला इधर उधर भी पड़ा हुआ है क्योंकि बच्चे रात में बहुत गंदगी फैला देते हैं। तो अब चलते हैं हम सीधा किचन में और के अपने किचन का काम निपटा लेते हैं जल्दी से, क्योंकि साढ़े आठ बजे इनको निकलना होता है। तो सबसे पहले किचन का काम निपटा लेते हैं जल्दी से। और अभी अब मैं मिल रही हूँ आपको साढ़े ग्यारह बजे। मैं वंशिका को स्कूल छोड़ने जा रही हूँ। वंशिका के प्रोग्राम की प्रैक्टिस है तो उसी के लिए मैं स्कूल छोड़ने जा रही हूँ, क्योंकि वैन वाले ने आने से मना कर दिया था क्योंकि एक ही बच्चा था, इसलिए उसने कहा कि आप छोड़ आइए जाके, मैं वापसी में ले आऊँगा। तो बस मैं वही वंशु को स्कूल छोड़ने के लिए जा रही हूँ। अनन्या को मैंने नीचे छोड़ दिया है, वो बहुत ज़्यादा रो रही थी इस वजह से। और अब मैं मिल रही हूँ आपको शाम को, इस समय बज रहे हैं सात और हम लोग जा रहे हैं अभी शादी के में कि हमारे पड़ोस में शादी है, वहीं पे इनके लिए तैयार हो रहे हैं। तो आप बताइए मेरा साड़ी का लुक आपको कैसा लग रहा है। और काफ़ी दिनों बाद मैं साड़ी पहन रही हूँ। अभी मैंने पहनी थी दो तीन दिन पहले, लेकिन वो मैं आपको दिखा नहीं पाई। और मैंने साड़ी पहन के ही तुरंत काम गई थी तेल पूजन में, उसके बाद मैंने आके निकाल दिया हुआ था क्योंकि बच्चों के साथ साड़ी पहन के काम मुझसे नहीं हो पाता है। वह अनन्या बहुत ज़्यादा साड़ी खींचती हैं। और ये देखिए सारे बच्चे तैयार हो चुके हैं। कहीं जाना होता है खासकर शादी वादी में तो सर्दी में सबसे ज़्यादा सर्दी में दिक्कत होती है शादी में तैयार होने के लिए, क्योंकि ठंड बहुत तेज़ होती है और कपड़े चेंज करना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करता है। पर पड़ोस की शादी है, जाना भी ज़रूरी है, इसलिए सब लोग तैयार हो गए हैं और हम लोग पूरे अपार्टमेंट के लोग जा रहे हैं। तो इधर वंशिका भी तैयार है, अनन्या भी तैयार है और इनके पापा जो है वह अनन्या की जो शूज़ हैं वो अनन्या ने इधर उधर रख दिए हैं, वही ढूंढ रहे हैं।
और मैं कैब देख रही हूँ क्योंकि बच्चे सब सामान इधर उधर फैला देते हैं। अनन्या तो बहुत ज़्यादा फैला रही हैं। कपड़े गीले होते हैं तो उस वजह से इस समय बाहर ज़्यादा कपड़े फैले हैं मेरे। तो जितने भी कपड़े बाहर फैले रहते हैं, अनन्या उठा के उसे इधर उधर सब फेंकती रहती हैं। इसलिए कोई चीज़ बेड के नीचे पड़ी है तो कोई कुर्सी के पीछे पड़ी हुई है। इस तरह से सारा सामान चारों तरफ़ फैला पड़ा होता है। और ये देखिए मेरी दोनों बेटियाँ तैयार हो रही हुई हैं और सब लोग खेल रहे हैं। और ये देखिए मैं अपना फ़ोटो थोड़ा सा शूट कर रही हूँ और आप देख के बताइएगा कि आपको ये मेरा सूट कैसा लगा। और ये मेरा न्यू जैकेट है जो भी कल ही आई हुई है। और आप बताइए आपको मेरी ये जैकेट कैसी लग रही है और साड़ी पे ये जैकेट मेरी कैसी लग रही है। और ये मैं मतलब जैकेट मेरे पास दूसरी भी है जो आपने देखी होगी, ये कल लेके आए हुए हैं तो मैंने कहा इसी को पहन लेते हैं। और अभी हम लोग आ चुके हैं शादी हॉल में, ये हमारे घर से कम से कम आधा घंटे की दूरी पे है। और ये अनन्या पापा की गोद में है। बाहर बहुत ज़्यादा सर्दी है क्योंकि जहाँ पर हॉल है वहाँ पर आसपास खेत हैं, खेतों में की नमी की वजह से आसपास बहुत ज़्यादा कोहरा है। और कोहरा इतना मतलब ऐसे है जैसे कि उड़ रहा है कोहरा। और ये देखिए शादी का जो हॉल है वो बहुत अच्छा सजा हुआ है। यहाँ पर मैंने एक अपनी फ़ोटो खिंचवा ली थी। और ये हम लोग ग्राउंड में आ चुके हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छा सजा हुआ है। और काफ़ी बड़ा ग्राउंड है। और लेकिन कोहरा बहुत ज़्यादा आप देख सकते हैं चारों तरफ़ धुंध छाई हुई है और फर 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 हवा चल रही है। तो हम लोगों ने डिसाइड किया कि जल्दी से खा के हम लोग जल्दी से निकल लेंगे, ज़्यादा देर नहीं रुकेंगे। और ये है शादी का खाना जो हम लोग खा रहे हैं। और शादी के खाना खाने की बात ही अलग हो जाती है। तो और इधर बच्चों ने कहा कि हमें डांस करना है तो हम लोग इनको डांस कराने के लिए इधर ले आए। अनन्या कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड थी। तो आज का ब्लॉग अगर आपको पसंद आया हो थोड़ा सा भी तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज का ब्लॉग यहीं समाप्त करते हैं। बाय।